हेलो दोस्तों, आज है 31 मार्च और 31 मार्च के करंट अफेयर के जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आज हम उनके बारे में डिस्कस करेंगे। इसकी PDF आपको Telegram channel CT current affair पर मिल जाएगी। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। विश्व बैंक समूह ने हाल ही में वर्ष 2021 के लिए अपनी प्रमुख रिपोर्ट विश्व विकास रिपोर्ट विश्व विकास रिपोर्ट यानी वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी की है। WDR यानी वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट प्रकाशित की जाती है। तो ये बताना है कि जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट है ये अर्धवार्षिक, वार्षिक या एक वर्ष में दो बार या दो वर्ष में एक बार प्रकाशित की जाती है। तो इसके बारे में बताना है कि जो विश्व बैंक समूह के द्वारा वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट जारी की जाती है तो ये कब जारी की जाती है, कितने समय के बाद जारी की जाती है। तो ये रिपोर्ट वार्षिक रूप से जारी की जाती है। ये जो वर्ल्ड बैंक समूह है इस इस समूह में पांच संगठन हैं। इस बार की जो रिपोर्ट है इसका नाम क्या है? वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट 2021 data for better lives. और ये जो वर्ल्ड डेवलपमेंट रिपोर्ट है इसकी शुरुआत कब हुई थी? 1978 में, और इसको वर्ष में एक ही बार प्रकाशित किया जाता है। ये march 2021 के कुछ इम्पोर्टेंट डे हैं, इनको हम रिवाइज कर लेते हैं। जैसे 8 मार्च को इंटरनेशनल वुमेंस डे, 10 मार्च को CISF rising day, और जो CISF के नए अध्यक्ष बने हैं उनका नाम क्या है? Kuldeep Singh. 16 March national vaccination day, 20 March national day of happiness, और इस बार की थीम क्या थी? हैप्पीनेस फॉर ऑल। और 22 मार्च वर्ल्ड वाटर डे, और इस बार की थीम थी वैल्यूइंग वाटर। और इसके बाद 24 मार्च विश्व क्षय रोग दिवस, और इस बार की थीम थी the clock is ticking. OCI, ये क्या है? OCI यानी overseas citizen of India card प्राप्त करने की समय सीमा 20 वर्ष से कम आयु के लोगों के लिए और 50 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए तक बढ़ा दी गई है। तो यदि आपको ओसीआई कार्ड प्राप्त करना है तो इसकी जो सीमा है वो कब तक बढ़ा दी गई है? इसकी जो सीमा है वो 31 दिसंबर 2021 तक बढ़ा दी गई है। तो यदि आप ओसीआई कार्ड प्राप्त करना चाहते हो तो आपको तो आप ओसीआई कार्ड 31 दिसंबर 2021 तक प्राप्त कर सकते हो।
सत्रहवीं लोकसभा के पांचवें सत्र का सत्रावसान किसने किया? तो जो सत्रहवीं लोकसभा है और इसके जो पांचवा सत्र है, इसका, इसको स्टार्ट किसने किया है? तो इसको जो स्टार्ट है वो किसने किया है? इसको राष्ट्रपति जी ने स्टार्ट किया है। तो संविधान सभा के अनुच्छेद पिचासी के अनुसार जो राष्ट्रपति हैं वो संसद के दोनों सदनों को आहूत कर सकते हैं और उन्हें सत्रावसान भी कर सकते हैं, यानी जो संसद के सत्र हैं उनको स्टार्ट भी कर सकते हैं और साथ ही में वो लोकसभा को भंग भी कर सकते हैं। हाल ही में लेफ्टिनेंट जनरल पिंटो की मृत्यु हो गई है। उन्होंने किस लड़ाई में चौवन इन्फेंट्री डिवीज़न का नेतृत्व किया? तो हमें बतानी है कि उन्होंने चौवन इन्फेंट्री डिवीज़न का नेतृत्व किस लड़ाई में किया है। तो ये जो पिंटो हैं इन्होंने, इसका राइट आंसर है बसंतर की लड़ाई। तो बसंतर की लड़ाई में इन्होंने चौवन इन्फेंट्री डिवीज़न का नेतृत्व किया। और इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी और जान लेते हैं। ये जो पिंटो हैं इनको हम बसंतर का विक्टर भी कहते हैं और इन्होंने 1971 के युद्ध में चौवन इन्फेंट्री डिवीज़न का नेतृत्व किया। जो 1971 का युद्ध है वो इंडिया और पाकिस्तान के बीच में हुआ और ये जो युद्ध है वो 3 दिसंबर 1971 से लेकर के 16 दिसंबर 1971 तक हुआ। और यह यह जो युद्ध है वो केवल थोड़े से दिन के लिए ही हुआ है, इसलिए इसको दुनिया के सबसे छोटे युद्धों में से एक माना भी जाता है। विदेश मंत्री एस जयशंकर तजाकिस्तान की तीन दिवसीय यात्रा पर हैं। वह के नौवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन में भाग लेंगे। तो हमको बताना है कि वो क्या शंघाई सहयोग संगठन यानी एससीओ या ब्रिक्स या heart of Asia Istanbul process या आर्थिक सहयोग और विकास संगठन, तो इसके नौवें सत्र में सम्मेलन में भाग लेंगे। तो इसका राइट आंसर है सी, ये जो हैं इस्तानबुल सम्मेलन में भाग लेंगे। इसके बारे में जान लेते हैं। ये जो इस्तानबुल सम्मेलन है इसकी शुरुआत कब हुई थी? इसकी शुरुआत 2 नवंबर 2001 में तुर्की और तुर्की का एक शहर है इस्तानबुल, तो इस्तानबुल सम्मेलन की जो शुरुआत है वो तुर्की इस्तानबुल में हुई थी। तो इस बार इसका जो नौवां संस्करण है उसमें विदेश मंत्री एस जयशंकर ने भाग लिया है। एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो एग्जाम वॉरियर्स पुस्तक प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा लिखी गई है। इसमें स्टडी टिप्स हैं कुछ, हाल ही में ये पुस्तक चर्चा में क्यों है? क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा इस पुस्तक का अपडेटेड एडिशन लॉन्च किया गया है। यह जो पुस्तक है ये 2018 में प्रकाशित की गई थी और इस पुस्तक में क्या बताया गया है? इस पुस्तक में परीक्षा के तनाव को कम करने के लिए छात्रों को कुछ टिप्स दिए गए हैं। हाल ही में किस देश के ज्वालामुखी माउंट मैरापी में विस्फोट हुआ है? तो माउंट मैरापी किस देश का ज्वालामुखी है? ये इंडोनेशिया का ज्वालामुखी है जिसमें हाल ही में विस्फोट हुआ है। ये जो ज्वालामुखी है ये इंडोनेशिया के जावा द्वीप पर है और यह माना जाता है कि ये इंडोनेशिया का सबसे सक्रिय ज्वालामुखी है। चलिए इंडोनेशिया के बारे में जान लेते हैं। यहाँ की राजधानी है जकार्ता और यहाँ की मुद्रा है इंडोनेशियाई रुपया और यहाँ के राष्ट्रपति हैं जोको विडोडो। मैप में इंडोनेशिया को देखते हैं तो मैप में यहाँ पर यह है इंडोनेशिया। ये जो आपको पीले कलर के ये जो द्वीप दिखाई दे रहे हैं तो ये हैं इंडोनेशिया के द्वीप। इंडोनेशिया की जो राजधानी जकार्ता है वो यहाँ पर है। यह है इंडोनेशिया की राजधानी और ये वाला जो द्वीप है यही द्वीप है जावा द्वीप और इसी द्वीप पर जो ये विस्फोट हुआ है माउंट मेरापी ज्वालामुखी में, तो ये जावा द्वीप पर ही हुआ है। तो इंडोनेशिया एक द्वीपों का समूह है। इंडोनेशिया के यहाँ पर बराबर में ही है मलेशिया। तो मलेशिया के ये इस तरह से दो द्वीप हैं, एक तो ये वाला है और एक ये वाला है। ये जितने भी देश हैं ये साउथ ईस्ट एशिया के देश हैं। जैसे अगर हम बात करें, जैसे ये ईस्ट, ये वेस्ट, ये नॉर्थ और ये साउथ, तो साउथ ईस्ट में ये वाले कंट्रीज आते हैं। तो ये जो जितने भी देश हैं ये साउथ ईस्ट एशिया के कंट्री हैं और इंडोनेशिया भी साउथ ईस्ट एशिया का कंट्री है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न में से किस देश ने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों, तो संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के लिए कोविड नाइन्टीन टीकों की लगभग दो लाख खुराकें उपहार के रूप में देने की घोषणा की है? तो वह कौन सा देश है जिसने संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के लिए कोविड नाइन्टीन की दो लाख खुराकें देने की घोषणा की है? तो इसका राइट आंसर है इंडिया। तो भारत ने हाल ही में संयुक्त राष्ट्र शांति सैनिकों के लिए कोविड नाइन्टीन टीकों की लगभग दो लाख खुराकें उपहार में देने की घोषणा की है, जिसके साथ विश्व में बारह शांति अभियानों में सेवारत सभी पिचासी हज़ार सात सौ बयासी संयुक्त राष्ट्र सैनिकों को कोविड नाइन्टीन की दोहरी खुराक मिल पाएगी। तो ये जो शांति सैनिक हैं ये विश्व के बारह शांति अभियानों में कार्यरत हैं और इनकी संख्या कितनी है? पिचासी हज़ार सात सौ बयासी। तो इनके लिए दो लाख टीके भेज दिए गए हैं। तो इनको लगभग दोहरी खुराक मिल पाएगी क्योंकि इनकी संख्या से लगभग दोगुनी है, दो लाख। तो इनको कोविड नाइन्टीन टीके की दोहरी खुराक मिल पाएगी। केंद्रीय खेल मंत्री किरण रिजिजू ने किस योजना को वर्ष 2025 से 26 तक बढ़ाने की घोषणा की है? तो इन्होंने किस योजना को 2025 से 2026 तक बढ़ाने की घोषणा की है? तो जैसे कि ये खेल मंत्री हैं तो इन्होंने खेलो इंडिया योजना को 2025 से 2026 तक बढ़ाने की घोषणा की है। इनमें से किस बैंक के पूर्व डिप्टी गवर्नर के सी चक्रवर्ती का 69 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है? तो के सी चक्रवर्ती का 69 वर्ष की उम्र में निधन हो गया है। ये आरबीआई यानी इंडियन रिजर्व बैंक के पूर्व डिप्टी गवर्नर रहे हैं। इन्होंने 2009 से लेकर के 2014 तक आरबीआई के डिप्टी गवर्नर के रूप में कार्य किया है। RBI reserve bank of India, इसकी स्थापना 1935 में हुई थी। इसका मुख्यालय मुंबई में है और इसके वर्तमान गवर्नर हैं शक्तिकांत दास। राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली सरकार विधेयक, तो ये विधेयक का नाम है जो हाल ही में पास हुआ है। 2021 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो इस विधेयक के बारे में हमें बताना है कि कौन सा कथन सही है। विधेयक के अनुसार दिल्ली में सरकार का अर्थ उपराज्यपाल होगा, तो ये पहला इसका ऑप्शन है। और दूसरा ऑप्शन है इसका, इसने दिल्ली सरकार के राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में संशोधन किया है। तो ये इसका पहला वाला ही ऑप्शन सही है और ये जो दूसरा वाला ऑप्शन है गलत है। तो इसका जो राइट आंसर है वो क्या है? केवल फर्स्ट ही। तो दूसरा वाला गलत क्यों है? दूसरा वाला गलत इसलिए है क्योंकि इसमें जो पुराना वाला जो अधिनियम है वो अधिनियम वो अधिनियम है उन्नीस सौ इक्यानवे जिसमें संशोधन किया गया है। अब ये जो पहला वाला जो ऑप्शन है इसके बारे में समझ लेते हैं। तो अगर दिल्ली सरकार में कोई भी नया फैसला आता है तो उसमें उपराज्यपाल की सहमति ज़रूरी है। उपराज्यपाल से अंत में सलाह ज़रूर ही लेनी पड़ेगी। तो इसमें कुछ इस तरह के बदलाव किए गए हैं जिसमें उपराज्यपाल को वरीयता दी गई है।
और इसमें जो संशोधन किया गया है वो उन्नीस सौ इक्यानवे के अधिनियम में किया गया है। दिल्ली के बारे में जान लेते हैं। मैप में ये है दिल्ली, जो उत्तर प्रदेश और हरियाणा इन दोनों राज्यों के बीच अपनी बाउंड्री साझा करती है। यहाँ के जो उपराज्यपाल हैं वो हैं अनिल बैजल और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वो हैं अरविंद केजरीवाल। सड़सठवें फिल्म फेयर अवार्ड 2021 में किसे बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है? तो ये सड़सठवां फिल्म फेयर अवार्ड है और इसमें किस अभिनेता को बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है? तो ये हैं इरफान खान, जिनको बेस्ट अभिनेता का अवार्ड दिया गया है। तो बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड किसको दिया गया है? बेस्ट अभिनेत्री का अवार्ड तापसी पन्नू को दिया गया है और इनकी फिल्म का नाम है थप्पड़। जो इरफान खान है, इनकी फिल्म कौन सी थी? इनकी फिल्म थी अंग्रेजी मीडियम, जिसके लिए इनको सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड दिया गया है और साथ ही में इनको एक अवार्ड और दिया गया है। ये अवार्ड है life time achievement award. R D Burman award किसको मिला है? आर डी बर्मन अवार्ड मिला है गुलजार को। बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड मिला है तापसी पन्नू फॉर थप्पड़। और बेस्ट डायरेक्टर का अवार्ड किसको मिला है? Om Raut for Tanhaji film. और बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर मेल ये अवार्ड किसको मिला है? तो बेस्ट सपोर्टिंग एक्टर मेल का अवार्ड मिला है सैफ अली खान फॉर तानाजी मूवी। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही। इसकी आपको, इसकी PDF आपको Telegram channel city current affair पर मिल जाएगी। Thanks for watching the video. कल मिलते हैं आपसे।